फ्रेंड, मैं आशा अपने gardening चैनल पर आपका स्वागत करती हूँ। फ्रेंड, आप कैसे हैं? आज मैं नींबू के चमत्कारी उपाय लेके आऊँगी, क्योंकि बरसात में बहुत से प्लांट ऐसे ख़राब हो जा रहे हैं। देखिए, इसकी पत्तियाँ अब लाइट होने लगी हैं, तो बरसात में ऐसे प्रॉब्लम आते रहते हैं, तो उसका समाधान करने के लिए मैं लाई हूँ, क्योंकि बारिश के मौसम में अक्सर ऐसा हो जाता है। तो उसके लिए आप मेरे वीडियो में बने रहिए और मैं दिखाती भी हूँ कि मैंने ट्रीटमेंट किया था तो कितना कारगर हुआ है। तो चलिए, ये देखिए, ये मेरी पत्तियाँ बिल्कुल लाइट सी हो गई हैं। आज इसको मैंने डाला था तो इसके बाद ये देखिए, इसकी पत्तियाँ ग्रीन निकल के आ रही हैं। शायद आपको कैमरे में दिख रहा होगा कि नहीं, ऊपर की जो टिप, ऊपर वाली पत्तियाँ हैं वो बिल्कुल हरी वाली ग्रीन है और ये बिल्कुल लाइट जैसी हैं। तो आप डालते ही बहुत अच्छा इफ़ेक्ट उसका मिलेगा। तो मैं कुछ प्लांट में डालूँगी, क्योंकि आए दिन डालते रहना चाहिए, हमेशा ये प्रॉब्लम लगी रहती है। जो भी हाइब्रिड गुड़हल होते हैं या हाइब्रिड जो भी प्लांट होते हैं तो सब में ये प्रॉब्लम लगभग लगभग आती है। तो देखिए, इसके भी ऊपर के टिप जो हैं वो ग्रीन हो रहे हैं और इस पर के भी ऊपर का टिप जो है एक जोड़ा वो भी ग्रीन हो रहे हैं। तो हाइब्रिड जितने भी प्लांट हैं सब में ये प्रॉब्लम आनी है, तो ये कर दीजिए। देखिए, मैंने किया था तो कुछ समय ठीक था, फिर ये समस्या आ गई है और पत्तियां ऐसे सिकुड़ रही हैं, तो उसका भी इलाज बहुत अच्छे से इसका इससे हो जाएगा। तो वो है नींबू। नींबू डालने से बहुत अच्छा इसका इफ़ेक्ट पड़ता है। तो नींबू डाल के देखिए, फिर देखिए इसका कितना अच्छा असर आपको देखने को मिलेगा। तो चलिए मेरे वीडियो में बने रहिए, मैं बताती हूँ कैसे डालेंगे नींबू। मैंने ये दो नींबू लिया है, इसके चार चार टुकड़ों में मैं काट दी हूँ। एक एक टुकड़ा मैं मिट्टी में डालूँगी, नहीं तो मैं लिक्विड बना के डालूँगी। तो आप दोनों तरीके से इसको यूज कर सकते हैं। तो चलिए मैं दिखाती हूँ। इसका लिक्विड भी सही रहेगा, लेकिन फ्रेंड इस समय बारिश का मौसम चल रहा है, तो लिक्विड ना डाल के हम इतने छोटे टुकड़े को इसी मिट्टी में दबा देंगे तो ये सही रहेगा। इसका धीरे धीरे अपना असर दिखाता रहेगा। और लिक्विड डालेंगे तो बारिश में सारी पानियाँ बह जाएंगी। तो देखिए, मैंने ऐसे करके मिट्टी में दबा दिया है, तो आप भी दबा दीजिएगा और इसका बहुत फास्ट रिजल्ट मिलेगा। और देखिए, मैंने कुछ समय पहले ही दबाया था तो उसका रिजल्ट मेरे को मिला है। तो आपके साथ भी ऐसा हो रहा है तो आप कर दीजिए। देखिए, बस इतना ही करना है, ज़्यादा कुछ नहीं करना है। और उसके बाद इसका बहुत अच्छा रिजल्ट आता है, बहुत ही अच्छा। ये देखिए, मैं सारे लगभग लगभग जो भी मेरे हाइब्रिड गुड़हल हैं या एक जोड़ा है, चाहे जो भी ऐसे हो रहे हैं और प्लांट में कमी हो रही है आयरन की, तो ऐसे दूर किया जा सकता है। या फिटकरी का लिक्विड बना के भी डाल सकते हैं। लेकिन इस समय बारिश का मौसम चल रहा है तो लिक्विड की जगह आप टुकड़ा दबा दीजिए, उससे भी सही हो जाएगा।
अक्सर ये करना पड़ेगा, बरसात शुरू हो गई है तो ये कमी तो अब लगी रहेगी। देखिए मैंने 5-6 दिन पहले डाला था तो इसका असर दिखा है। तो आप भी ऐसे करिए। अगर वीडियो पसंद आए तो please like, subscribe, comment and share ज़रूर करिएगा। और अपने सारे प्लांट में ऐसे करके एक एक टुकड़े दबा दीजिए, इसी में प्लांट की भलाई है, ना तो प्लांट ख़राब हो जाएगा। इसका बहुत जल्दी असर आपको देखने को मिलता है। मैंने दिखाया ही है कि ऊपर का देखिए कितना ग्रीन टिप है। तो आप भी ऐसे करिए। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो please like, subscribe, comment and share ज़रूर करिएगा। Thank you friend, bye.